हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको यूट्यूब पर जो क्रिएटर अवार्ड्स मिलते हैं उनके बारे में भी पता ही होगा कि जब आपके चैनल के ऊपर एक लाख सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपको Silver Play Button मिलता है, और जब आपके चैनल पर दस लाख सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपको Gold Play Button मिलता है। ऐसे ही आपको डायमंड प्ले बटन, जैसे जैसे आप क्राइटेरिया पूरा करते जाते हैं तो आपको इस तरीके के अवार्ड्स मिलते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ नहीं पता कि यहाँ पर जो क्रिएटर अवार्ड्स के रूल्स हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव हो गया है, काफ़ी चीज़ें ऐड हो गई हैं जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इनको नहीं जानेंगे, इनको नहीं समझेंगे तो हो सकता है कि आपको क्रिएटर अवार्ड ना मिले। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको इसकी क्रिएटर अवार्ड की एक पॉलिसीज़ बता देता हूं जो पहले से ही है कि मान लीजिए आपके चैनल के ऊपर क्राइटेरिया पूरा हो गया है सब्सक्राइबर का और आप प्ले बटन के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं और आपने अगर पिछले छः महीने में अपने चैनल पे कोई एक्टिविटी नहीं की है तो आपको कोई भी क्रिएटर अवार्ड नहीं मिलेगा। इसका मतलब है कि आपको अपने चैनल पे एक्टिव रहना पड़ेगा, तभी आप अपने चैनल पे अपने क्रिएटर अवार्ड्स को ले सकते हैं। ये पॉलिसीज़ तो पहले से थी, लेकिन अब जो इसमें नया ऐड हुआ है वो मैं आपको बता देता हूँ सारे क्लोजेस कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले मैं अब आपको बताने वाला हूं कि मान लीजिए आपके चैनल के ऊपर क्राइटेरिया पूरा हो गया है और आप प्ले बटन के लिए या क्रिएटर अवार्ड के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं, लेकिन आपने लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन में आपके चैनल के ऊपर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक अगर आई है तो आपको क्रिएटर अवार्ड नहीं मिलेगा। मतलब पिछले तीन सौ पैंसठ दिन के लास्ट एक साल के अंदर आपके चैनल के ऊपर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आई हो, चाहे वो हट भी गई हो, फिर भी आपको क्रिएटर अवार्ड नहीं मिलेगा। तो ये काफ़ी बड़ा चेंज हुआ है, इसमें काफ़ी बड़ा क्लोज ऐड हुआ है। इसके अलावा मान लीजिए आपके पास मल्टीपल चैनल्स हैं और उसमें से आपका कोई भी एक चैनल टर्मिनेट हो गया है और वो जिस ईमेल आईडी से अटैच था वही ईमेल आईडी आपकी इस जो इस, जिस पे आपने क्राइटेरिया पूरा किया है ये ईमेल आईडी भी उसी से बनी हुई है, तो आप जब भी क्रिएटर अवार्ड के लिए अप्लाई करने जाएंगे तो आपको अवार्ड नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका जो चैनल था वो उस टर्मिनेट वाली आईडी से ही बना हुआ है, इसलिए आपको यहाँ पे भी कोई अवार्ड नहीं मिलेगा। इसके अलावा मान लीजिए अगर आपका चैनल मोनेटाइज है और जब आप ये अप्लाई करने जा रहे हैं उस टाइम आपका किसी भी वजह से आपका चैनल डिमोनेटाइज हो जाता है तो भी आपको क्रिएटर अवार्ड नहीं मिलेगा।
तो ये काफ़ी सारे क्लोजेस इसमें ऐड हुए हैं। मेन तो इसमें यही है कि लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर आपके चैनल के ऊपर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए। आपका चैनल बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए। अगर आई होगी तो चाहे वो हट भी गई हो तब भी आपको क्रिएटर अवार्ड नहीं मिलेगा। अगर आपका चैनल बिल्कुल क्लीन होगा, तीन सौ पैंसठ दिन में आपको कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होगी तो आपको Creator Awards मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सारे रूल्स जो हैं वो डिटेल में समझा दिए। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.